अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ यखनी बिरयानी की रेसिपी। तो वीडियो देखिएगा बिना स्किप किए, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो देखिए यखनी बिरयानी बनाई है मैंने आज दिल्ली स्टाइल में। तो देखिए कितनी खिली खिली हमारी बिरयानी बनकर तैयार हुई है। खाने में तो इसका कोई जवाब नहीं था फ्रेंड्स। तो देखिए मैंने किस तरीके से बिरयानी बनाई है मैं आज आपको दिखाती हूँ। तो देखिए बिरयानी बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए एक मैंने ले लिया है प्रेशर कुकर। मैंने बिरयानी बहुत ज़्यादा बनाई थी, तो आप अपने हिसाब से बनाइएगा, क्योंकि हमारे यहाँ बहुत सारे मेहमान आए हुए थे तो उनके लिए मैंने बिरयानी बहुत सारी बनाई थी। तो ये देखिए ये ढाई किलो हमारा गोश्त था जिसकी बिरयानी मैंने बनाई थी। तो देखिए मैंने अच्छी तरह से इसे साफ़ करके धोकर रख लिया एक प्रेशर कुकर के अंदर, क्योंकि हमें इसकी यखनी उबालनी है। तो ये देखिए कुछ खड़े मसाले हैं, ये भी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। और देखिए ये लिए मैंने बड़े साइज़ की एक प्याज और एक बड़े साइज़ के लहसुन की पुत्ती है, ये भी हम इसके अंदर डाल देंगे। और ये डाल दिया है मैंने इसमें साबुत धनिया। और देखिए इसी में ऐड कर देंगे हम ये सौंफ, ये भी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। और इसी में ऐड कर देंगे नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। यखनी में थोड़ा सा नमक ज़्यादा डालिएगा क्योंकि बोटियों के अंदर अच्छी तरह से बैठ जाता है। तो ये देखिए दो चम्मच मैंने डाल दिया है, क्योंकि हमारे गोश्त की क्वांटिटी भी ज़्यादा है तो इस वजह से मैंने उसी हिसाब से डाला है। आप अपने हिसाब से डालिएगा मसाले। तो देखिए इन सभी मसालों को डालने के बाद मैंने इसमें डाल दिया है चार गिलास पानी। तो इन सभी को डालने के बाद अच्छी तरह से चला लेते हैं और चलाकर हम लगाएंगे इसमें सीटी। तो ये देखिए इसे अच्छी तरह से चलाकर मैं लगा दूँगी इसका प्रेशर कुकर का ढक्कन। और इसमें लेंगे हम चार सीटी। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ यखनी हमारी उबल कर तैयार हो जाएगी। फ्रेंड्स बहुत ही मज़े की बनी थी बिरयानी, आप ज़रूर से बनाइएगा इस तरीके से। तो ये देखिए यखनी हमारी उबल कर तैयार हो चुकी है, तो मैं आपको दिखाती हूँ। तो देखिए बोटियाँ भी हमारी अच्छी तरह से गल चुकी हैं। तो ये देखिए बोटी भी गलकर तैयार हो चुकी हैं। तो चलिए अब अच्छी तरह से इसे ढक कर रख देते हैं और आगे का प्रोसेस कर लेते हैं। फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर दीजिएगा। तो देखिए गैस पे रख दिया था मैंने ऑयल गर्म होने के लिए और उसमें डाल दी है मैंने प्याज। तो देखिए मैंने तीन बड़े साइज़ की ये प्याज ली थी। तो ये मैंने ऑयल को अच्छी तरह से गर्म करके मैंने डाल दी थी प्याज में, क्योंकि हमें हल्का सा ब्राउन करना था इन प्याज को। तो देखिए इस टाइम पे मैं आपको दिखा नहीं पाई थी। तो देखिए हमारी प्याज अच्छी तरह से गोल्डन हो चुकी हैं और थोड़ी प्याज मैंने निकाली है बाहर और थोड़ी रहने दी है मैंने भगोने के अंदर ही। तो देखिए इसी टाइम पे हम डाल देंगे कुछ खड़े मसाले और खड़े मसाले डालकर भी अच्छी तरह से चला लेते हैं।
ऑयल आप अपने हिसाब से रखिएगा, कम या ज़्यादा। तो देखिए, जैसे हमारे मसाले चटक जाते हैं, हम इसमें ऐड कर देंगे। ये चार चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट था तो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो अच्छी तरह से भून लेते हैं हम लहसुन अदरक के पेस्ट को। तो देखिए, लहसुन अदरक का पेस्ट अच्छी तरह से भुन चुका है। तो देखिए, इसमें डालेंगे कुछ हम ये मसाले। तो देखिए, मेरे पास है ये हरा धनिया, हरी मिर्च और पुदीना, ये भी हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। और इसी में ऐड कर देंगे टमाटर और इन सभी को डालकर अच्छी तरह से चला लेते हैं। तो देखिए, मसाला हमारा अच्छी तरह से भुनकर तैयार हो चुका है। फ्रेंड्स, देखिए, इसमें डाल देंगे हम आधी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। आपके पास पीली मिर्च हो तो आप वो भी डाल सकते हैं इस टाइम पर। तो देखिए, इन सभी मसालों को अच्छी तरह से भून कर हम डाल देंगे यखनी की बोटियाँ जो मैंने निकाल कर रख ली थी एक प्लेट में। तो देखिए, मैंने बोटियाँ डाल दी हैं इसके अंदर और अच्छी तरह से मसालों में हम मिला लेते हैं बोटियों को। और इस टाइम पे हम सारी की सारी बोटियों को अच्छी तरह से मसाले में भून लेते हैं ताकि सारे मसाले का फ्लेवर हमारी बोटियों के अंदर चला जाए। तो देखिए, अच्छी तरह से बोटियों में मसाला चला चुका है और हम अच्छी तरह से इसे भून चुके हैं। तो दो मिनट हो चुके थे इसे भूनते हुए। तो देखिए, जो यखनी का पानी मैंने अलग करके रखा हुआ था वो हम इसके अंदर डाल देते हैं। तो देखिए, अगर आपका यखनी का पानी कम हो तो आप थोड़ा सा पानी और ज़्यादा डाल दीजिए इसमें। तो देखिए, पानी डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे चावल। ये चावल मैंने दो घंटे पहले ही भीगने रख दिए थे। तो ये देखिए, दो घंटे हो चुके थे इन्हें भीगते हुए। तो मैंने डाल दिए इस पानी के अंदर और अच्छी तरह से चला लेते हैं इस टाइम पे। और चलाकर हम डाल देंगे इसमें नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग। थोड़ा सा देख लीजिए इस टाइम पे, ताकि क्योंकि हमने अखनी के अंदर भी हमने नमक डाला है तो आप थोड़ा सा देख कर डालिएगा इस टाइम पे। तो फिर से हम अच्छी तरह से चला लेते हैं। तो देखिए हम चेक कर लेते हैं इस टाइम पे नमक और चेक करके हम इसे आपको दिखाते हैं दस मिनट के बाद। तो मैंने इसे ढक कर पकाया है। तो देखिए दस मिनट हो चुके हैं इसे पकते हुए। तो देखिए मैं बीच में से एक बार चला लेती हूँ। तो देखिए साइड से अच्छी तरह से हम चला लेते हैं बिरयानी को। बहुत ही हल्के हाथ से हम इस बिरयानी को चलाएंगे।
तो देखिए अच्छी तरह से चलाने के बाद हम इसे फिर से ढक देंगे। पाँच मिनट के बाद फिर मैं फिर आपको दिखाती हूँ। तो देखिए पाँच मिनट के लिए मैंने फिर से ढक दिया था और मैं आपको फिर से दिखा रही हूँ इसे। तो इस टाइम पे हम थोड़ा सा भाप में रखेंगे इसे ताकि हमारे चावल सॉफ्ट हो जाएं। तो देखिए मैंने रुमाल को अच्छी तरह से गीला करके इस तरीके से रख दिया इसे भाप में। तो देखिए अच्छी तरह से भाप में हमारे चावल पक चुके हैं। तो मैं आपको खोल कर दिखाती हूँ। तो देखिए इस टाइम पे डाल देंगे हम फ्रूट कलर। तो देखिए इसके अंदर डाल दिया फ्रूट कलर और इसी में डाल देते हैं तली हुई प्याज, जिनसे खुशबू बहुत अच्छी आती है और खाने में बहुत अच्छी लगती है। तो आप ज़रूर से ऊपर से डालिएगा। और इन सभी को डालने के बाद हम फिर से इसे ढक देते हैं। तो दो मिनट के बाद फिर से मैं आपको दिखाती हूँ इसे। तो ये देखिए कितनी खुशबूदार मज़ेदार हमारी बिरयानी बनकर तैयार हुई है। तो मैं आपको चलाकर दिखाती हूँ। तो ये देखिए खिले खिले चावल हमारे बनकर तैयार हो चुके हैं। तो ये देखिए मैं आपको डिश आउट भी करके दिखाती हूँ। फ्रेंड्स बहुत ही मज़े की बिरयानी हमारी बनकर तैयार हुई थी, सभी ने बहुत तारीफ़ की थी। तो आप ज़रूर से बनाइएगा इस रेसिपी से। और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो मिलती हूँ ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।